दोस्तों, मेरा नाम srinivasa ramanujan है। क्या आपको पता है मैं भारत का एक महान गणितज्ञ था। मेरा जन्म 22 दिसंबर 1887 को तमिलनाडु के कोयम्बतूर जिले के इरोड नामक गांव में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। यह तो आपको पता ही होगा कि प्रतिवर्ष 22 दिसंबर को मेरे जन्मदिन पर राष्ट्रीय गणित दिवस मनाया जाता है। मेरे पिता का नाम श्रीनिवास अयंगर था, जो एक कपड़े की दुकान में मुनीम थे, और मेरी माता का नाम कोमल था, जो एक गृहिणी थी। जब मैं एक वर्ष का था तो हमारा परिवार कुंभकोणम में आकर बस गया। बचपन में मुझे बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। तीन वर्ष की आयु तक मैं बोलना भी नहीं सीख पाया था। इस कारण मेरे माता-पिता बहुत चिंतित रहते थे। पाँच वर्ष की उम्र में मेरा दाखिला कुंभकोणम के प्राथमिक विद्यालय में करा दिया गया। मेरी गणित में रुचि अधिक थी। मैं अन्य विषय को गंभीरता से नहीं पढ़ता था। प्राइमरी परीक्षा में मैंने पूरे जिले में सर्वाधिक अंक प्राप्त किए। तेरह साल की अल्पायु में ही मैं एस एल लोनी द्वारा लिखित पुस्तक एडवांस ट्रिग्नोमेट्री का मास्टर बन चुका था और मैंने बहुत सारी प्रमेय बनाई। सत्रह साल की उम्र में मैंने बर्नौली नंबरों की जांच की। स्कूल की परीक्षा में मुझे गणित और अंग्रेजी विषय में अच्छे अंक लाने के लिए छात्रवृत्ति प्रदान की गई। एक दिन एक ब्रिटिश की नज़र मेरे द्वारा हल किए गए गणित के प्रश्नों पर पड़ी तो वह बहुत प्रभावित हुआ। उसी अंग्रेज के माध्यम से मेरा संपर्क जाने माने ब्रिटिश गणितज्ञ और ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के प्रोफेसर जी एच हार्डी से हुआ। हार्डी ने मुझे लंदन बुला लिया और मेरे लिए कैम्ब्रिज के ट्रिनिटी कॉलेज में व्यवस्था की। उसके बाद मेरी ख्याति दुनिया में फैल गई। 1917 में मुझे लंदन मैथमेटिकल सोसाइटी का सदस्य चुना गया। अगले ही वर्ष इंग्लैंड की प्रतिष्ठित संस्था रॉयल सोसाइटी ने मुझे अपना फेलो बनाकर सम्मान दिया। मैंने करीब पाँच साल कैम्ब्रिज में बिताए। उस दौरान गणित से संबंधित कई शोधपत्र लिखे। इन पांच वर्षों के दौरान मैंने मुख्यतः संख्या सिद्धांत के क्षेत्र में कार्य किया। प्रोफेसर जी एच हार्डी के साथ मिलकर मैंने कई शोधपत्र प्रकाशित किए। एक विशेष शोध के लिए कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय ने मुझे बीए की उपाधि दी। मैंने गणितीय विश्लेषण, अनंत श्रृंखला, संख्या सिद्धांत तथा निरंतर भिन्न अंशों के लिए योगदान दिया और अनेक समीकरण व सूत्र भी पेश किए। मेरे द्वारा की गई खोज रामानुजन थीटा तथा रामानुजन प्राइम ने इस विषय पर आगे के शोध और विकास के लिए दुनिया भर के शोधकर्ताओं को प्रेरित किया। 26 अप्रैल 1920 को तपेदिक की बीमारी के कारण मैंने इस दुनिया से विदाई ले ली। धन्यवाद दोस्तों, आशा है मेरे इस जीवन से आप अवश्य ही कुछ न कुछ प्रेरणा लेंगे। इसी आशा के साथ जय हिंद।